आप सभी लोग जानते हैं कि गर्मियाँ आ गई हैं और गर्मियों में एक चीज़ की डिमांड बहुत रहती है, वो है आइसक्रीम। जी फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बहुत ही अमेजिंग सी आइसक्रीम की recipe. Hello and welcome back to Goldie's Kitchen. Guys, आज मैं आप लोगों के साथ आइसक्रीम प्रीमिक्स की रेसिपी शेयर करूँगी और उस प्रीमिक्स से आज मैं बनाऊँगी ढेरों सारे आइसक्रीम। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास ढेर सारे कलरफुल आइसक्रीम है जो कि मैंने एक प्रीमिक्स से बना करके तैयार किया है और ये फ्लेवर वाले आइसक्रीम आप इसके अलावा और भी अलग अलग फ्लेवर्स के आइसक्रीम बना करके तैयार कर सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक प्रीमिक्स से। तो आइए देख लेते हैं कि एक प्रीमिक्स से हमारी आइसक्रीम कैसे बनेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बिना सब्सक्राइब के बिल्कुल ना जाइएगा। तो आइए शुरू कर लेते हैं।
आइसक्रीम प्रीमिक्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें ले लेना है एक मिक्सर जार और इस मिक्सर जार में हमें डालना है एक कप चीनी। हमने यहाँ पे मेजरिंग कप का इस्तेमाल किया है तो एक कप चीनी इसमें ऐड करेंगे। चीनी हमने यहाँ पे एक कप लिया है, आप चाहें तो आधा कप भी ले सकते हैं अगर आप यहाँ पे फ्रूट क्रश का इस्तेमाल कर रहे हैं आइसक्रीम बनाने के लिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर, तो आप किसी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक मेजरिंग स्पून लिया है, स्पून के माप से चार चम्मच के करीब हमें इसमें मिल्क पाउडर ऐड करना है। तो मिल्क पाउडर को कैसे मेजर करना है, स्पून में हमें लेना है और उसे उंगलियों के सारे जो एक्स्ट्रा मिल्क पाउडर है उसे हटा देना है। ये देखिए एक चम्मच ये रेडी हो गया है। तो इसी तरीके से हमें चार चम्मच के करीब मिल्क पाउडर ऐड कर देना है। मिल्क पाउडर डालने के बाद अब मुझे इसमें ऐड कर देना है कॉर्नफ्लोर पाउडर। तो हम यहाँ पे लगभग तीन चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर पाउडर ऐड करेंगे। तो सेम मेजरिंग स्पून का हम इस्तेमाल करेंगे, वन टेबल स्पून वाला, और इससे हमें तीन चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर ऐड करना है। ये वही कॉर्नफ्लोर है जो कि आप चाइनीज़ वगैरह बनाने के लिए यूज़ करते हैं। और अब हमें इसमें ऐड कर देना है जीएमएस पाउडर। तो दो चम्मच हम इसमें जीएमएस पाउडर ऐड करेंगे, तो सेम स्पून का इस्तेमाल करेंगे। जीएमएस पाउडर हमारे आइसक्रीम को थिकनेस देने के लिए काम आता है और काफ़ी ज़्यादा इसका वॉल्यूम बढ़ा देता है। तो जीएमएस पाउडर हमें ऐड करना है जो कि आपको मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाएगा और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से इन्हें परचेस भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं एयरटाइट कंटेनर में इसे भर करके रख देती हूँ। और अब इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे सीएमसी पाउडर जो कि हमारे आइसक्रीम को ज़्यादा स्मूथ करेगा। तो सीएमसी पाउडर हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है, आधा छोटा चम्मच इसमें डालना है। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून वाला स्पून लिया है और इसमें दो बार करके हम डालेंगे ताकि वो आधा छोटा चम्मच हो जाए। तो ये देखिए दो बार मैंने इसे डाल दिया है। सभी चीज़ें ऐड करने के बाद अब मैं मिक्सर जार का ढक्कन करूंगी बंद और इन्हें अच्छी तरीके से पीस करके तैयार करूंगी। तो ये फटाफट से इसे ग्राइंड करते हैं। और ये लीजिए सभी चीज़ों को मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से पीस करके तैयार कर लिया है। तो अब मैं आपको इसे चेक करके भी दिखाती हूँ। और ये देखिए एकदम परफेक्टली ये ग्राइंड हुआ है। इस तरीके से पीस करके हमें तैयार करना है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से प्रीमिक्स बना करके स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका आइसक्रीम खाने का मन करे आप फटाफट से इन्हें बना करके तैयार कर लीजिए। तो ये तो हमने प्रीमिक्स बताया आपको कि आप कैसे स्टोर कर सकते हैं।
आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से प्रीमिक्स बना करके आप मार्केट में बिजनेस भी कर सकते हैं। तो एक जिप लॉक वाली बैग ले लीजिए, इसमें इस मिक्सचर को डालिए और बहुत ही आसानी से आप मार्केट में सेल कर सकते हैं, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको फलूदा प्रीमिक्स बताया था, इस वीडियो में मैंने आपको आइसक्रीम प्रीमिक्स बताया। तो इस तरीके से आप बना करके इन्हें इनका बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब मैं आपको इस प्रीमिक्स से लगभग 10 से 12 फ्लेवर के आइसक्रीम बनाना सिखाऊंगी। आप उससे भी ज़्यादा फ्लेवर के आइसक्रीम बना सकते हैं और इतने से प्रीमिक्स से आप लगभग 3 से 4 किलो के करीब आइसक्रीम बना सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि वो भी कैसे बनाया जाए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक बड़ी सी कढ़ाई ले लेंगे, आप एल्यूमिनियम की कढ़ाई का इस्तेमाल करना। कढ़ाई में हमें डालना है दूध, तो हमने यहाँ पे फुल फैट क्रीम वाला मिल्क का इस्तेमाल किया है। तो हमने यहाँ पे 1 लीटर के करीब दूध ले लेना है। दूध डालने के बाद अब हम इसमें प्रीमिक्स का पूरा पैकेट डालेंगे और पैकेट डालने के बाद हमें इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मिक्स इसलिए अच्छे से करना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो हमें इस मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि इसमें का पूरा लम्स ख़त्म हो जाए और जब इसमें का लम्स ख़त्म हो जाएगा फिर हम इसे गैस पे चढ़ा देंगे। तो आप देख सकते हैं कि सभी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। कुछ-कुछ चीज़ें अभी भी नहीं मिली हैं, तो जैसे ही दूध हल्का सा गर्म होगा ये अपने आप इन सभी चीज़ों में मिल जाएगा। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है और मीडियम फ्लेम पे हमें इस मिक्सचर को पकने देना है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो मिक्सचर है वो जल्दी से थिक हो जाएगा बट पकेगा नहीं, तो इसलिए इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देना है और कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है, वरना जो कॉर्नफ्लावर है वो तले पे बैठ जाएगा और तले पे बैठने के बाद वो जल सकता है। तो इसलिए बहुत ही पेशेंस के साथ हमें इसे पकने देना है और इसे पकने में लगभग 7 से 8 मिनट का समय लगेगा। अगर आप मीडियम फ्लेम पे पका रहे हैं तो एक आध दो मिनट और ज़्यादा भी लग सकता है। तो जब तक ये दूध गाढ़ा नहीं हो जाता है तब तक हमें इसे पकने देना है और कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। दूध को पकते हुए 8 से 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये धीरे-धीरे थिक होना शुरू हो गया है। तो बहुत ही अच्छे से ये थिक हो गया है, आप देख सकते हैं कलछी पे लगा हुआ है। तो जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो इस स्टेज पे हमें फ्लेम को करना है ऑफ और कढ़ाई को हमें गैस पर से उतार लेना है और दूध को कंटिन्यूसली स्टर करते हुए ठंडा करना है, इसलिए ताकि जो दूध है वो हल्का सा थिक भी हो जाए और इसके ऊपर एक मलाई जमती है, अगर वो मलाई जम गई तो ये जो आइसक्रीम है बिल्कुल अच्छी नहीं बनेंगे। तो मैं इस दूध को 50% तक अच्छे से ठंडा करूँगी स्टर करते हुए। उसके बाद हमें इस दूध को छान लेना है, क्योंकि दूध अगर बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा तो आप इसे छानेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये प्रोसेस भी हमें तब करना है जब दूध आधा ठंडा हो जाए। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा भगोना लिया है और एक स्टेनर ले लिया है और इसमें इस मिक्सचर को डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि इसमें कोई भी लम्स नहीं है, एकदम परफेक्टली ये छन गया है।
तो अब हमें करना क्या है, इस मिक्सचर को अच्छी तरीके से ठंडा करना है। तो कंटिन्यूसली स्टर करते हुए हम इसे ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हमें इसे ढक करके डीप फ्रीज़र में डाल देना है ताकि अच्छी तरीके से ये सेट हो जाए, जम जाए। तो पाँच से छः घंटों के लिए हमें इसे डीप फ्रीज़र में रखना है। तो मिक्सचर हमारा ऑलमोस्ट ठंडा हो गया है और अब मैं इसे ढक दूंगी। ढकने के बाद हमें इसे फ्रिज में डाल देना है। इसके ऊपर किसी भी तरीके का कोई भी फॉइल पेपर नहीं लगाना है। तो ये लीजिए, आइसक्रीम को हमने सेट होने के लिए जो रखा था ना, वो बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो गया है। लगभग पाँच घंटे हमने रखा था और ये देखिए मिक्सचर कुछ इस तरीके से दिखना चाहिए, एकदम परफेक्ट। तो अभी ये आधा आइसक्रीम हमारा सेट हुआ है। तो अब क्या करेंगे, इसे हमें करना है व्हिपिंग मशीन से व्हिप। तो ये क्या होगा, ये और ज़्यादा फूलेगा। तो ये जितना हमने लिया है ना, इससे ये तीन गुना और बढ़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इसे एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि जो मिक्सचर हमारा है वो गिरे नहीं। तो फटाफट से हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और अब हम इस मिक्सचर को अच्छी तरीके से हैंड बीटर से व्हिप कर लेंगे। तो ये प्रोसेस हमें 10 से 12 मिनट के लिए करना है और 10 से 12 मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये जो मिक्सचर है फूल करके दो से तीन गुना बढ़ जाएगा और हमारा ये जो बोल है पूरा फुल हो जाएगा। सो, ये व्हिपिंग का जो प्रोसेस है मैं आपको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके बता रही हूँ, इसलिए ताकि आपको पूरी सच्चाई दिखे, क्योंकि बहुत लोगों ने मुझे कमेंट में कहा था कि ये पॉसिबल नहीं है, बट अगर आप मेरे पूरे स्टेप को फॉलो करते हैं तो ये पॉसिबल है। और आप देख सकते हैं कि बोल हमारा पूरा फुल हो गया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे फ्रेश मलाई। तो आप घर की मलाई भी ले सकते हैं या फिर आप अमूल का जो क्रीम होता है आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आधा कप से थोड़ा सा कम हमने लिया है इस मलाई को। और अब हम फिर से इसे अच्छी तरीके से व्हिप कर लेंगे। अगर आपको लगे कि इसमें थोड़ी सी चीनी वगैरह कम है तो इस स्टेज पे आप पाउडर शुगर डाल करके इसे अच्छे से व्हिप कर लीजिए, मिक्सचर आपका तैयार हो जाएगा। मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं हमारा ये जो आइसक्रीम का मिक्सचर है वो बाहर ना गिरने लगे, तो बहुत ही सावधानी से कर रही हूँ। और ये देखिए इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा स्मूथ है, फ्लफी है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो अब इस मिक्सचर से मैं आपको 10 से 12 तरीके की आइसक्रीम बनाना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले हमें एक बोल ले लेना है और इस बोल में लगभग तीन से चार चम्मच के करीब इस मिक्सचर को ऐड करेंगे। और इसमें मैं सबसे पहले वाला जो फ्लेवर बना रही हूँ ना, वो बना रही हूँ रोज़ फ्लेवर, जो मेरा फेवरेट है। तो इसमें मैं रोज़ एसेंस ऐड करूंगी। तो हमने यहाँ पे इमल्शन का इस्तेमाल किया है जिसमें एसेंस भी होता है और कलर भी होता है। आप चाहें तो दोनों सेपरेट भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर रोज़ का जो क्रश होता है मार्केट में मिलता है वो भी आप डाल सकते हैं। तो इस तरीके से डालेंगे फ्यू ड्रॉप्स और अच्छी तरीके से इन्हें मिक्स करेंगे। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ड्राई रोज़ के पेटल्स भी डाले हैं, तो आप इन्हें स्पून से मिक्स करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप इस तरीके से मिक्स कर सकते हैं। बाकी का जो फ्लेवर है मैं स्पून से ही मिक्स करूँगी।
तो अब इस तैयार मिक्सचर को मोल्ड में डालेंगे हम और अच्छी तरीके से इन्हें सेट होने के लिए रखेंगे। तो मोल्ड को पूरा फिल करेंगे, इसके ऊपर से थोड़ा सा हम डाल देंगे रोज़ पेटल्स। तो जो ड्राई वाले होते हैं ना वो हम डालेंगे ताकि पता चले कि हाँ हम रोज़ फ्लेवर का आइसक्रीम खा रहे हैं। इसी तरीके से आप स्ट्रॉबेरी वाला भी बना सकते हैं और अगर आप स्ट्रॉबेरी बना रहे हैं तो स्ट्रॉबेरी क्रश ज़रूर ऐड करना। तो लीजिए rose icecream रेडी है, हमने फ्रिज में रख दिया उसे। इसी तरीके से दूसरे फ्लेवर का हम बनाएंगे। तो अब बारी है पान फ्लेवर का। तो पान में जाता है गुलकंद, तो मैंने यहाँ पे पान के शॉप से गुलकंद लेकर के आई थी। तो एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे गुलकंद। इसमें भी थोड़ा सा रोज़ का ही फ्लेवर होता है। आप चाहें तो इसमें थोड़े से पान के पत्ते काट करके डाल देंगे ना तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। थोड़ा सा हम इसमें ग्रीन फूड कलर ऐड कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे पाउडर वाले का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास यहाँ पर लिक्विड वाला है तो बहुत ही अच्छी बात है। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ये लीजिए हमारा बहुत ही बढ़िया सा मिक्सचर रेडी हो गया है पान फ्लेवर वाला। तो अब इसे भी हम फटाफट से मोल्ड में डाल देते हैं और सेट होने के लिए रख देते हैं। हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा गार्निश कर देंगे गुलकंद के साथ ताकि और अच्छा लगे खाने में, एकदम परफेक्ट। और अब बारी है फ्रिज में डालने की। और इसी के साथ साथ हम बना रहे हैं पाइनएप्पल फ्लेवर। तो सेम मिक्सचर लेना है, उसमें हमें इमल्शन ऐड करना है जिसमें फूड कलर और एसेंस दोनों होता है पाइनएप्पल का। आप चाहें तो पाइनएप्पल क्रश डालना है तो वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप छोटे-छोटे पाइनएप्पल के पीसेस भी इसमें डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से करेंगे फिर से मिक्स स्पून के थ्रू और इन्हें भी हमें डायरेक्टली मोल्ड में डाल देना है। और ये लीजिए पाइनएप्पल फ्लेवर का आइसक्रीम रेडी हो गया है, इन्हें भी हमें सेट कर देना है। तो जैसे आपने देखा कि मैंने इमल्शन का यूज़ करके पाइनएप्पल, रोज़, पान फ्लेवर बनाया, उसी तरीके से हम यहाँ पे मैंगो फ्लेवर भी बना रहे हैं। तो बस ऐसे ही करना है हमें। अगर आप यहाँ पे क्रश डालेंगे तो और भी अच्छा टेस्ट आएगा, बट इमल्शन डाल करके भी आप बहुत अच्छी तरीके से इन्हें बना सकते हैं। बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने इसमें क्रश नहीं डाला है। तो ये देखिए इसे भी हमें मोल्ड में डालना है और फटाफट से इन्हें सेट कर देना है। तो इसी तरीके से मैंने रस मलाई का फ्लेवर भी बनाया, बट रस मलाई के लिए मेरे पास इमल्शन नहीं था तो मैंने थोड़ा सा एसेंस डाल दिया और थोड़ा सा मैंने इसमें जो रस मलाई का कलर होता है जेल कलर वो डाल दिया मैंने और अच्छी तरीके से इन्हें भी मिक्स कर देना है। तो मैं इसमें थोड़ा सा केसर के धागे भी डाल देती हूँ। अगर आपके पास रस मलाई के पीसेस है तो वो भी काट करके डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप रस मलाई फ्लेवर का भी आप आइसक्रीम बना सकते हैं। मोल्ड में डालने के बाद इसे हमें थोड़ा सा गार्निश करना है। तो हम इसमें कटे हुए पिस्ता, बादाम और थोड़ा सा हम इसके ऊपर केसर के धागे डाल करके अच्छी तरीके से गार्निश कर देंगे ताकि एकदम परफेक्टली ये रसमलाई फ्लेवर का लगे। तो इस तरीके से ना आप अलग-अलग फ्लेवर के आइसक्रीम बना सकते हैं, चाहे वो स्ट्रॉबेरी हो, अंजीर हो, लीची हो, जो आपको फ्रूट पसंद है उस फ्रूट का आप आइसक्रीम बना सकते हैं सिर्फ एक प्रीमिक्स से। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया रसमलाई भी रेडी है। तो इसी तरीके से ना ब्लूबेरी भी मैं बना लूँगी। तो ब्लूबेरी का मेरे पास थोड़ा सा ड्राई बेरी पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा कि चलो इसे भी बना लिया जाए। तो ब्लूबेरी का हमने इमल्शन इसमें डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे, बट मैं इसे पूरा मिक्स नहीं करूँगी क्योंकि ये देखिए दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है। तो ऐसे मैं इसे मोल्ड में पोर कर दूंगी। और इसे क्या करेंगे हम इसमें थोड़ा सा जो ड्राई वाले ब्लूबेरी होते हैं ना वो डाल दूंगी मैं इसमें।
ये देखिए इस तरीके से, और इसे भी सेट होने के लिए रख दूँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे फ्लेवर जो जो मेरे पास एसेंस थे, एमल्शन था, मैंने बना लिया। अब यहाँ पर मैं वेनिला बना रही हूँ एकदम प्लेन। तो इस तरीके से आप वेनिला भी बना सकते हैं। आप चाहें तो बिना कोई एसेंस डाले भी वेनिला बना सकते हैं। तो इस तरीके से वेनिला को भी मैंने पोर कर दिया है और इसे भी हमें सेट होने के लिए फ्रिज में रख देना है। अब ये जो बचा हुआ मिक्सचर है ना, इसमें मुझे डाल देना है कोको पाउडर। अगर आप चॉकलेट फ्लेवर का बना रहे हैं तो पहले एसेंस ऐड कर देना। तो मैं इसमें फ्यू ड्रॉप्स एसेंस डाल देती हूँ और अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कोको पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास गनाश है ना तो गाइस बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है गनाश का। बट मेरे पास गनाश नहीं था तो मैंने यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर थोड़ा सा डाल दिया है और कोको पाउडर तो डाला ही था। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो इस व्हिपिंग मशीन से हम अच्छी से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब मैं इसे आपको तीन फ्लेवर बनाना बताऊंगी। तो पहला मैं इसमें बनाऊंगी चॉकलेट फ्लेवर। तो चॉकलेट फ्लेवर के लिए मुझे इसे एक मोल्ड में ट्रांसफ़र करना है और आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा चॉकलेट वर्मिसेली से इन्हें इसे गार्निश भी कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मल कोई चॉकलेट हो आपके पास वो भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सादा चॉकलेट फ्लेवर का बना लिया। अब हम एक बोल ले लेंगे। इस बोल में हमें डाल देना है ओरियो बिस्किट, तो मैंने क्रश करके डाल दिया है। इसमें भी हम डालेंगे हमारा चॉकलेट वाला मिक्सचर। तो चॉकलेट वाला जो मिक्सचर थोड़ा सा लाइट है तो आप एसेंस वगैरह डाल करके डार्क कर सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से करेंगे मिक्स और इसे भी हमें ट्रांसफ़र कर देना है मोल्ड में। मोल्ड में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसे गार्निश करेंगे हमारे ओरियो बिस्किट के साथ। तो इस तरीके से हम ओरियो बिस्किट इसमें डाल देंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट। और इसे भी हमें सेट होने के लिए रख देना है। लास्ट वाला जो फ्लेवर है हम इसमें ऐड करेंगे चोको चिप्स। चोको चिप्स डाल करके इन्हें भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और हम इसे इस तरीके से मोल्ड में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे भी हम थोड़ा सा गार्निश करेंगे चोको चिप्स के साथ। चोको चिप्स से गार्निश करने के बाद हमें इसे सेट होने के लिए फ्रिज में रख देना है लगभग पाँच से सात घंटों के लिए और उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। तो ये देखिए फ्रिज में मैंने सारे आइसक्रीम को रख दिया है सेट होने के लिए। पूरे दस फ्लेवर का मैंने आइसक्रीम बनाया है। तो आप यहाँ पे सेम मिक्सचर से उससे भी ज़्यादा फ्लेवर के आइसक्रीम आप बना सकते हैं और अगर आपने ट्राई किया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। तो अब मैं इसे सेट होने के लिए छोड़ देती हूँ और उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाऊंगी। यहाँ पर कुछ मिक्सचर मेरे पास जो बच गया था, मैंने सोचा कि कसाटा आइसक्रीम बना लेते हैं। तो मैंने एक मोल्ड में सारे आइसक्रीम को थोड़ा-थोड़ा करके मिक्सचर को डाल दिया था और इसके ऊपर मैं डाल दूंगी आइसक्रीम। ये जो कसाटा आइसक्रीम है थोड़ी सी कॉस्टली मिलती है इसलिए क्योंकि इसमें अलग-अलग फ्लेवर के आइसक्रीम होते हैं और इसे ड्राई फ्रूट के साथ सर्व किया जाता है। तो इसे भी मैं सेट होने के लिए फ्रिज में रख दूंगी और जैसे ही सब आइसक्रीम सेट हो जाएगा मैं आपको चेक करके दिखाऊंगी।
सो फाइनली लीजिए हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो गई है, बहुत ज़्यादा टेस्टी दिख रही है गाइस। और अब मैं आपको सारे आइसक्रीम के फ्लेवर बता देती हूँ जो कि मैंने 10 फ्लेवर के बनाए थे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने बनाया है रोज़ फ्लेवर, इसी के साथ साथ हमने बनाया है यहाँ पे rasmalai flavour, vanilla flavour, choco chip flavour, normal chocolate flavour, blueberry और ओरियो आइसक्रीम बनाया हमने, और इसी के साथ साथ पाइनएप्पल आइसक्रीम, पान फ्लेवर और मैंगो आइसक्रीम बनाया है। तो आपने देखा पूरे 10 फ्लेवर का हमने यहाँ पे आइसक्रीम बनाया है और बचे हुए से हमने 11वां फ्लेवर बनाया है, वो है कसाटा, जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलता है और ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो गया है। तो अब मैं आपको आइसक्रीम का टेक्सचर बताऊंगी कि आइसक्रीम कैसा बना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम स्मूथ आइसक्रीम बन करके तैयार हुआ है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से एकदम बाजार वाली जैसी आइसक्रीम होती है ना वैसे बन करके तैयार हुई है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो ये तो हमने chocolate ice cream आपको चेक करके दिखाया, अब मैं आपको कसाटा चेक करके दिखाती हूँ। और ये देखिए कसाटा आइसक्रीम बहुत ही ईजिली ये कट गया है और बहुत ही आसानी से आप इसे मोल्ड में से बाहर निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा है। नीचे मैंने बटर पेपर लगाया था और अब मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूँ। यकीन मानिए गाइस बहुत ज़्यादा टेस्टी आइसक्रीम बन करके तैयार हुआ है और एकदम बाजार से भी अच्छी आइसक्रीम बनी है। तो इस आइसक्रीम को ना आप बना करके इंजॉय कर सकते हैं। गर्मियाँ आ गई हैं तो आप इन्हें बना करके स्टोर करके रख सकते हैं और खा सकते हैं। बच्चे हो या बड़े सभी बहुत ही मज़े से खाएंगे। और गाइस इतना ही नहीं, आप इसका बिजनेस भी कर सकते हैं जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। तो इस तरीके से आप भी आइसक्रीम बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और ट्राई किया है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने और आप वीडियो को देखते रहिए। Bye bye.